Hello friends, welcome from dream fantasy and आज हम टीम मेकिंग करेंगे मैच नंबर 90 जो कि होगा राजस्थान रॉयल्स वर्सेस आरसीबी के बीच। एंड काफ़ी अमेजिंग रिकॉर्ड्स जिससे हम लोग ग्रैंड टीम्स बना सकते एंड कई बड़े प्लेयर्स को ड्रॉप करेंगे हैवी परसेंटेज वालों को, क्योंकि जब तक आप बड़े प्लेयर्स नहीं छोड़ पाएंगे जब तक हम लोग छोटी जब तक हम लोग छोटे प्लेयर्स पर नज़र नहीं मार पाएंगे। एंड बड़े प्लेयर्स को ड्रॉप करना जरूरी है ग्रैंड लीग के लिए। इस हेड टू हेड की भी टीम बनाएगी बट लेकिन जो ग्रैंड टीम्स है मोस्ट फोकस हम लोग करेंगे ग्रैंड टीम पर, ठीक है। तो मैच नंबर होगा 90, ग्राउंड होगा Sawai Mansingh stadium, RCB versus C RR Rajasthan Royals. Rajasthan अपने तीन के तीन मैच जीत के आई है और आरसीबी चार में से अपने तीन मैच हार के आई है, तो पूरा फोकस करेगी आरसीबी ये मैच जीतने के लिए। आरआर का होम ग्राउंड है, आरआर इसी ग्राउंड पे दो के दो मैच अपना जीता है एंड एक अदर जगह जीता है। इस ग्राउंड पे पहली बैटिंग करके जीता, दोनों दो मैच जो जीता है उसमें उसने पहली बैटिंग करी है, ठीक है ना। पहली बैटिंग में उसने 180 प्लस रन ठोके एंड फिर सामने वाली टीम को दिया बैटिंग करने का मौका। इसका मतलब साफ है आरआर अगर टॉस जीतेगी तो बैटिंग पसंद करेगी एंड इस साइड पे रन चेज नहीं हुए इतनी ईजिली। हाँ ये अलग बात है कि बेंगलोर का पड़ला थोड़ा सा भारी है रन चेज में, ठीक है। हेड टू हेड देखते हैं दोनों साइड से 55% सिलेक्शन पर 55% विनिंग साइड शो कर रही है आरसीबी का एंड 45% राजस्थान का। एंड ये चांस मैं चाह रहा हूँ थोड़ा सा आरसीबी विन करेगी, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि आरसीबी तीन के तीन मैच हार के आई है तो थोड़ा सा फोकस ज़्यादा होगा, ठीक है। चार मैच दोनों के मैच प्ले हुए हैं, दो मैच आरसीबी जीती है, दो मैच राजस्थान जीती है, तो मतलब हेड टू हेड देखा तो इक्वली बराबर है, इसमें कोई वो नहीं है, ठीक है। बैटिंग पिच जैसा कि मैंने पहले बोला कि 180 प्लस ठोके हैं एंड फिर मौका दिया सामने वाली पिच को, तो मतलब 180 दोनों मैच में बन गए थे एंड चेस करते टाइम भी 170 के आसपास आ गए थे। क्रूशियल मैच था जो कि फंसा था, ठीक है। वीडियो थोड़ी क्विक बना रहा हूँ क्योंकि जल्दी टाइम कवर हो जाए। ओवरऑल बैटिंग सपोर्टिव पिच होगी, पेसर्स का डोमिनेशन रहेगा, तो बैटिंग सपोर्टिव पिच ऑब्वियसली क्योंकि रन बिल्कुल अच्छे घले हैं, बेहतरीन। एंड फैफ डुप्लेसी एक ही मैच प्ले करा है, पचपन रन बनाए थे उन्होंने। मैक्सवेल एक ही मैच प्ले करा, चौवन रन बनाए थे। संजू सैमसन सात मैच प्ले करा, तीस रन, ठीक है। करण शर्मा एक ही मैच प्ले करा, दो विकेट। मैक्सवेल एक ही मैच प्ले करा, एक विकेट, ठीक है। हाँ ये अलग बात है, मैक्सवेल को अगर बॉलिंग मिलती है दो ओवर एटलीस्ट तो वो उससे अच्छा ऑलराउंडर ऑप्शन कोई नहीं है, ये बातें याद रखना आप। ओवरऑल एक सौ छिहत्तर का प्रेडिक्टेड स्कोर है फर्स्ट इनिंग का। एक सौ छिहत्तर मतलब बहुत हैवी होता है और एक सौ छिहत्तर मतलब फर्स्ट इनिंग में अच्छे रन घलेंगे एंड सेकंड इनिंग में एक सौ मतलब ओवरऑल एक सौ बासठ का है। इस ग्राउंड में रन बनते अच्छे और चेस करते टाइम भी रन बनेंगे, अच्छी क्वालिटी अगर चेज हुई तो चेज भी हो सकती है। फेवरेट लेके चलेंगे आरसीबी तो छः पाँच की टीम बनेगी, छः खिलाड़ी हमारे आरसीबी के होंगे, पाँच अगर आपको लगता है आरसीबी जीते तो छः आरसीबी के रख लेना, आपको लगता है राजस्थान जीते तो छः राजस्थान के रख लेना, छः पाँच की टीम बनाना।
स्टार्ट करते हैं टीम। टीम जैसे बनते हैं हमेशा कीपर से, तो हम लोग कीपर से ही स्टार्ट करेंगे। एंड अगर इधर आप नज़र रखें तो चार कीपर शो हो रहे हैं, Sanju Samson, Jos Buttler, A Rawat, Anuj Rawat और दिनेश कार्तिक। अब चार में से चार के चार तो कभी ड्रीम टीम में आएंगे नहीं, तो इधर बनती है दो की जगह। आपको दो के साथ जाना होगा, किसी भी दो। अब किसी भी दो में कौन कौन हो सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है डीके के चांस बनेंगे, अनुज रावत लेकिन डीके से पहले उतर रहे हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं संजू सैमसन। संजू सैमसन अट्ठासी परसेंट उसका सिलेक्शन परसेंटेज है और पाँच परसेंट कैप्टन है और सात परसेंट वाइस कैप्टन। तीन के तीन मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर भी हुए हैं, लास्ट के तीन के तीन मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर हुए हैं। एक मैच में कैप्टन भी थे ड्रीम टीम में। एंड अगर अपन देखें इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड तो सात मैच प्ले ओपोनेंट भी के अगेंस्ट थोड़ा सा रिकॉर्ड डाउन है, हर मैच में छब्बीस पॉइंट देते, बट इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड अच्छा है, हर मैच में तिरपन पॉइंट दे देते हैं। फिर आता है जॉस बटलर। जॉस बटलर अभी अपने रंग में दिखे नहीं है जैसा वो उनका एक स्वैग होता था हमेशा से। एंड 59% सिलेक्शन परसेंटेज है एंड अभी तीन के तीन मैच खाली कर रहे हैं, ओपोनेंट और उनको पसंद नहीं है, ठीक है। दो मैच में छः ही पॉइंट दे पाए हर मैच में, तो मतलब यहाँ से हमारा एक बटलर स्कोर के बेस पे ओपोनेंट के अगेंस्ट पे एक ड्रॉप साइन होता है जिसको हम लोग ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। ट्राई करना कैप्टन वाइस कैप्टन से बचना टॉप से सभी के लिए। अनुज रावत एक ही दो मैच में ड्रीम टीम में कंसिडर हुए, एक मैच अच्छे चले थे, बाकी दो मैच में अच्छे आए थे। इस स्टेडियम में इनका रिकॉर्ड अच्छा है, एक ही मैच पे लेकर आए साठ पॉइंट इन्होंने दिए थे, तो इस स्टेडियम के बेस पे अच्छा है एंड ओपोनेंट के अगेंस्ट भी अच्छा है। देखिए अनुज रावत की एक चीज़ है कि वो दिनेश कार्तिक के पहले उतरेंगे। अब देखिए यहाँ तेईस परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज, एक ही मैच में ड्रीम टीम में कंसिडर हुए, दो खाली गए हैं, दो मैच में हुए थे सॉरी। यहाँ से देखिए स्टेडियम में रिकॉर्ड एक ही मैच प्ले करा दो पॉइंट दिए, ओपोनेंट के अगेंस्ट दो मैच प्ले करे बारह पॉइंट दिए, तो यहाँ से दोनों पॉइंट्स चेक मिलते जिससे अपना दिनेश कार्तिक भी आउट होते। कीपर में बचते दो ऑप्शन, एक बचता है अनुज रावत और सेकंड बचता है संजू सैमसन, ठीक है। तो यहाँ से दो पॉइंट खाली हो गए हमारे, बचते हैं दो। अब आता है हमारा बैटिंग सेशन। बैटिंग सेशन में देखिए सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड है विराट कोहली, और विराट कोहली का सीधा हिसाब किताब है, चेस करेगी तो चेस ईजी भी है इस ग्राउंड में, मतलब रन बनते हैं इस ग्राउंड में, तो चेस करना पसंद करेंगे विराट कोहली। बानवे परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज, चौंतीस परसेंट कैप्टन, बारह परसेंट वाइस कैप्टन, एटलीस्ट चालीस परसेंट और पैंतालीस परसेंट कैप्टन वाइस कैप्टन है। और इस ग्राउंड में देखिए इसका रिकॉर्ड ख़राब है, उनतालीस का है एंड ओपोनेंट के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड ख़राब है, हर मैच में अट्ठाईस ही पॉइंट बना है। तो यहाँ से दोनों का ख़राब मिल रहा है, तो इसका मतलब हम लोग इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन से बचेंगे। हाँ चेस करते टाइम आए तो हम लोग जरूर सोच सकते हैं, ठीक है। तो विराट कोहली एक बहुत बड़ा ट्रम्प कार्ड है जिस पे हम लोग रिस्क लेंगे। फिर आता है यशस्वी जायसवाल, और अभी उस टच में नहीं देखे जिस वजह से फेमस है, तो हो सकता है इस मैच में भी बयासी परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, कैप्टन वाइस कैप्टन वही दस और ग्यारह। और इस स्टेडियम में भी अभी इनका कोई खास रिकॉर्ड नहीं है, तो हम पिक करके चल सकते हैं अगर आप चाहें तो कैप्टन वाइस कैप्टन से बिल्कुल बचना आप, ठीक है।
फिर आता है थर्ड पार्टी जो कि होगा फैफ डुप्लेसी। तिहत्तर परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, छः परसेंट कैप्टन और छः परसेंट वाइस कैप्टन। अभी तक एक ही मैच में दिखे थे, पहले मैच में अच्छे रंग में सीएसके के अगेंस्ट, बाकी तीनों मैच बेकार गए हैं। बाकी हाँ, इस स्टेडियम में इनका रिकॉर्ड अच्छा, एक ही मैच प्ले करा है, चौहत्तर पॉइंट दिए। ओपोनेंट भी पसंद है, एक दो मैच प्ले करे और हर मैच में बयासी पॉइंट दिए, मतलब यहाँ से हम लोग का एक चेक पॉइंट मिलता है। अगर आप विराट कोहली को कैप्टन वाइस कैप्टन से बचे तो ग्रैंड टीम में फैफ डुप्लेसी के साथ हम लोग जा सकते हैं, ठीक है। रजत पाटीदार मुझे इतना पसंद नहीं आया और सिलेक्शन परसेंटेज इनका भी बहुत डाउन है। एंड उसके साथ साथ ज़रूर ये लास्ट मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर होगा, वो कैच की बदौलत दो से तीन कैच लेके गए थे इस वजह से। बाकी बैटिंग में वो टच नहीं देखा तो इस वजह से हम लोग ड्रॉप करके चल, चल सकते। कैप्टन वाइस कैप्टन तो सोचना ही नहीं, हाँ अगर आप चाहो तो उसके साथ जा सकते, एक आध मैच में पिक करके चल सकते ड्रीम टीम के लिए, ठीक है। हेटमेयर बहुत डाउन है यार बिल्कुल, इससे पहले अश्विन तक को वो उतार देते हैं, अश्विन के साथ साथ फिर बैटिंग अश्विन को बॉलिंग भी मिल जाती है, इस वजह से इनका कुछ नहीं हो सकता और वो सही नहीं है, ठीक है, इनको भी ड्रॉप मारो। एम लोमरूर इनको लास्ट मैच में इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे यूज़ किया गया तो अच्छे पॉइंट दिए थे एंड इस ग्राउंड में इनका रिकॉर्ड अच्छा आएगा। अगर इनको कुछ करवाते तो इम्पैक्ट प्लेयर में क्या रहता है ना, कई बार नहीं भी किया, इस वजह से दिक्कत हो जाती है, ठीक है, इस वजह से इनको कोई ज़्यादा रिस्क नहीं लेना। फिर आता हमारा ऑलराउंडर सेशन। देखिए ऑलराउंडर सेशन में चार बड़े ट्रंप कार्ड हो रहे हैं जो कि Glenn Maxwell, Riyan Parag, Cameron Green और रविचंद्रन अश्विन। ग्लेन मैक्सवेल हो सकता है इस मैच में कुछ अच्छा हो जाए। लास्ट चार मैचेस में से तीन मैच में ड्रीम टीम में कंसिडर हुए और तिरानवे परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज है। इस स्टेडियम में इनका रिकॉर्ड बहुत धांसू है, एक ही मैच प्ले करा है, एक सौ छः पॉइंट दिए थे और दो ओपोनेंट के खिलाफ तो एक सौ चार। दोनों तरफ से क्रॉस चेक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस बनती है ग्रैंड में भी एंड स्मॉल में भी। रियान पराग बहुत अच्छे टच में दिखे हैं अभी तक इस सीरीज में, बट मुझे ऐसा लगता हो सकता है ये मैच इनका थोड़ा सा डैमेज वाला हो, क्योंकि तीन मैच इनके बहुत अच्छे हो गए, हो सकता है ये मैचेस में ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म ना कर पाएँ, ठीक है। तो काफ़ी पब्लिक जाएगी इनके साथ कैप्टन वाइस कैप्टन में भी, बट आप चाहें तो इनको साथ आप ड्रॉप कर सकते। और इस स्टेडियम में चार मैच प्ले करें, बावन का एवरेज रेट है इनका, ठीक है। फिर आते हैं कैमरन ग्रीन, अभी उस टच में नहीं देखे, बैटिंग भरपूर आ रही है, बॉलिंग भी दो दो ओवर मिल रहा है। देखिए तीसरे नंबर पे बैटिंग आ रही है, दो ओवर मिल रहा है, बहत्तर परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है, फिर भी पता नहीं क्यों, बट इनको ओपोनेंट पसंद है, एक ही मैच प्ले करा, बासठ पॉइंट दिए हैं। तो बॉलिंग का कैलकुलेशन लेके चलना, अगर बॉलिंग इनको दो ओवर भी मिलते हैं तो ये बहुत अच्छी चॉइस बन जाते हैं। रविचंद्रन अश्विन सेकंड इनिंग में अगर स्पिनर में बॉलिंग आए तो इनकी बॉलिंग को बिल्कुल मत रखना, क्योंकि सेकंड इनिंग में हल्की सी ड्यू के चांस बन जाते हैं। तीन के तीन मैच में लेकिन ड्रीम टीम में कंसीडर हो रहे हैं।
क्योंकि बैटिंग भरपूर आ रही है इनकी, ये बात भी है। और इनको सबसे पहले उतार रहा है, लेकिन हाँ इस स्टेडियम में इनका रिकॉर्ड ख़राब है, तैंतीस देते तो इतने ही सोचना कि तैंतीस पैंतीस चालीस के आसपास कैप्टन वाइस कैप्टन की ना सोचना कि कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया जाए इनको, ठीक है। फिर आता है bowling session, Trent Boult trump card, Trent Boult ले सकते किसको, फैफ डुप्लेसी या विराट कोहली में से एक को जरूर लेके जा सकते हैं। ट्रेंट बोल्ट वो कैपेबिलिटी है, और जैसे उसको ले गए थे रोहित शर्मा को, इसी तरीके से इनको भी ले जा सकते हैं। लेकिन इनके साथ एक प्रॉब्लम है, एक मैच में कंसीडर होते, एक में नहीं होते, फिर एक में होते, तो कैप्टन वाइस कैप्टन हमारे नहीं बनेंगे, ये ये बात कर रहा हूँ। ओपोनेंट भी इनको पसंद हैगा, बट हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाएंगे, लेकिन पिक करके चलेंगे। यजुवेंद्र चहल एक विकेट तो ले ही लेते हैं अप्रॉक्स, और तीन के तीन मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर हुए, तो ये हमारे बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बनेगी कि हम इनको ड्रीम टीम में कंसीडर करके चलें। और तीनों मैच में ड्रीम टीम में कंसीडर हुए। ओपोनेंट इनको पसंद नहीं, आरसीबी के पहले खिलाफ, पहले तो आरसीबी में खेलते ही थे, तो इस बार खिलाफ में, तो इस बार आरसीबी से नहीं, क्योंकि बहुत अच्छी प्रैक्टिस करी है। लेकिन हाँ, अगर आप पिच के बेसिस पे जाए तो इनको पिक कर सकते हैं। सेकंड बॉलिंग आए तो बिल्कुल पिक मत करना, फर्स्ट बॉलिंग में आप ट्राई कर सकते हो। एन बांगर अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं, तो देखिए तीन में से किसी दो को ट्राई कर लेना, आप चाहे तो बोल्ट को या एन बांगर को रखना, इन दोनों में से एक को देख लेना, ठीक है। अगर सेकंड बॉलिंग आए तो चहल को छोड़ देना, फर्स्ट बॉलिंग आए तो आप रख लेना, ठीक है। सिराज और टोपली, सिराज भी बिल्कुल फॉर्म में नहीं है, टोपली भी फॉर्म में नहीं है, यश दयाल भी फॉर्म में नहीं है। इन दो, इनमें से मुझे समझ में नहीं आ रहा, इनमें से आप एक किसी को भी पिक कर सकते हैं। आर टोपली अगर प्ले करा तो आर टोपली को रख लेना, ठीक है ना। सिराज ने पिछले मैच में बैटिंग से अच्छे पॉइंट दे दी थी, इसलिए हो गया था, अदरवाइज not. Lockie Ferguson को खिला नहीं रहे हैं, तो आप यहाँ से चाहें तो मोहम्मद सिराज को पिक कर सकते हैं, ठीक है, बाकी किसी को नहीं। ट्राई करना तीन बॉलर के साथ जाने का, चार कीपर सात, तीन और बैट्समैन एक, एक या दो, आप ऑलराउंडर घटा के दो कीपर कर सकते हो, ठीक है। तो ये कॉम्बो बना के जाएंगे। सेफ कैप्टन होगा हमारा। पहली बार अगर चेस करते हुए मिला तो हम लोग वाइस कैप्टन जाएंगे विराट कोहली के साथ, कैप्टन जाएंगे इसके साथ मैक्सवेल के साथ, ठीक है। यह रहेगा हमारा कॉम्बो। वीडियो अच्छी लगी तो बिल्कुल लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।